गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मध्यकाल में सूफी आंदोलन और भक्ति मूवमेंट इन दोनों से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन तो आसान होते हैं, लेकिन आपको उनके बारे में जानकारी तो होना चाहिए। तो आशा करते हैं कि यह जो हम आज पहले क्या है तो पहले हम लोग भक्ति आंदोलन से संबंधित फैक्ट देखेंगे और उसके बाद सूफी आंदोलन से संबंधित। तो देखते हैं। यह समय है पंद्रहवीं सोलहवीं सदी के धार्मिक आंदोलन। यही समय सूफी आंदोलन हुआ था, उससे पहले भक्ति आंदोलन। भक्ति आंदोलन का संबंध हिंदू धर्म से है और सूफी का आंदोलन इस्लाम से है। भक्ति आंदोलन के आरंभिक पिता या मह कहेंगे या प्रतिपादक थे तो नाम था उनका रामानुज आचार्य। पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत थे तो नानक। भक्ति आंदोलन क्या था कि जो धर्म में बुराइयां थी, कर्मकांड थी, उस बाह्य आडंबर था, उन सब के खिलाफ है। डायरेक्ट आप अगर मन से ही भगवान को मानते हो तो आप ही सच्चा हो, सिंपल। यानी धर्म को उदार बनाने का कोशिश किया गया था, प्रयत्न किया गया था। तो भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचारित करने का श्रेय किसे दिया जाता है तो रामानंद को। महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? उनका नाम था संत ज्ञानेश्वर। कबीर के गुरु कौन थे? रामानंद। संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो मगहर वाराणसी। चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े थे? तो इस संप्रदाय का नाम था गौड़ीय संप्रदाय। पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की? तो वल्लभाचार्य ने। किस संत ने ईश्वर को अपने पास अनुभव करने के लिए नृत्य एवं गीतों अर्थात कीर्तन को माध्यम बनाया था? तो चैतन्य महाप्रभु ने। अद्वैतवाद के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो शंकराचार्य। गीत गोविंद के रचयिता हैं जयदेव। भक्ति आंदोलन के दौरान असम में किसने इस आंदोलन का प्रतिनिधित्व किया था? तो असम में शंकर देव संबंधित हैं। गुरु नानक का धर्म उपदेश है क्या है? तो मानव बंधुत्व का। किस भाषा को लोकप्रिय बनाने में कवि चंडीदास का योगदान है? तो वो भाषा है बंगाली। भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले प्रथम आचार्य थे अमर रामानुज आचार्य। महापुरुषीय धर्म एक शरण संप्रदाय के संस्थापक थे कौन? शंकर देव। शंकराचार्य का जन्म सात सौ अठासी ईस्वी में कहाँ हुआ था? तो केरल के गांव, गांव का नाम था कल कलाडी या कलाती। सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने अपनी वाणी को, यानी उनका लैंग्वेज या भाषा क्या था, उसी भाषा में लिखे जिसे उनके भक्त समझते थे।
भक्ति आंदोलन का आरंभ हुआ था कब? तो यह अलवार व नयनार संतों द्वारा। किसके? अलवार और नयनार। और इससे पहले हम बताए हुए हैं कि अलवार और नयनार क्या थे, पढ़िएगा, पहले वाले वीडियो को देखिएगा, समझ में आएगा। रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है, रामानुज के जो अनुयायी थे उनको वैष्णव। आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने, उनका जन्म हुआ था केरल में। बीजक का रचयिता कौन है? तो कबीर। भक्ति रस कवयित्री मीराबाई थी एक राजपूत शासक की पत्नी। प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीराबाई के पति का नाम राजकुमार भोजराज था। बुद्ध और मीराबाई के जीवन दर्शन में मुख्य साम्य क्या है, एकता क्या है कि संसार दुखपूर्ण है। भ्रम सत्य है और जगत मिथ्या है, भ्रम या माया है, यह किसकी उक्ति है? तो यह शंकराचार्य की उक्ति है। किसे कुछ विद्वानों या विचारकों ने प्रच्छन्न बौद्ध की संज्ञा दी है? तो उनका नाम है शंकराचार्य। रामानुजाचार्य को किस कट्टर शैव मतावली यानी चोल शासक के धमकी के कारण त्रिचन्नापल्ली छोड़कर मैसूर जाना पड़ा था? तो वह कौन था? कुलोतुंग, जो चोल शासक था। रामानुजाचार्य को होयसल वंश के जैन धर्मावलंबी शासक विटिग्गे, क्या नाम था? विटिग्गे को वैष्णव धर्मा धर्मावलंबी बनाने में सफलता मिली। विटिग ने अपना नाम बदलकर क्या रखा? तो विष्णुवर्धन। यही विष्णुवर्धन पहले इसका क्या नाम था? तो विटिग नाम था और यह पहले जैन था। किसने भक्ति के क्षेत्र में शूद्रों को भगवान दर्शन व मोक्ष का अधिकार देकर उन्हें इस्लाम धर्म स्वीकार करने से रोका था? कौन? तो रामानुजाचार्य। दक्षिण भारत का वह कौन संत था जिसने अपना अधिकांश जीवन उत्तर भारत में वृंदावन में बिताए? उनका नाम था निम्बार्का आचार्य। महाराष्ट्र में विठोबा या विठल यानी विष्णु का एक नाम है जो आंदोलन का केंद्र था, कहाँ है? तो वह पंढरपुर। किसने भगवत गीता पर भावार्थ दीपिका नाम से एक बृहद टीका मराठी में लिखा, जिसे ज्ञानेश्वरी के नाम से जाना जाता है? कौन? तो ज्ञानदेव। यदि संस्कृत देव भाषा है तो क्या मेरी मातृभाषा मराठी दस्यु भाषा है? यह किनका कथन है? तो यह एकनाथ का कथन है। भक्त तुकाराम कौन थे या कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? यानी भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो ये जहांगीर के समकालीन थे। किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था? रामानंद ने। शिवाजी का आध्यात्मिक गुरु कौन थे? उनका नाम था रामदास।
दासबोध के रचयिता थे रामदास। जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि का भजय सो हरि का होई, ये पंक्तियाँ किसकी है? तो रामानंद की है। और गुरु नानक का जन्म सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में कहाँ हुआ था? तो तलवंडी यानी आज का ननकाना साहिब में। सिख या सिख धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? तो गुरु नानक देव को। बंगाल और उड़ीसा में वैष्णववाद को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसे है? तो चैतन्य को है। चैतन्य महाप्रभु का जन्मस्थान नदिया यानी बंगाल। उड़ीसा नरेश प्रताप रुद्र किस वैष्णव संत का शिष्य था? तो चैतन्य चैतन्य महाप्रभु का। किसे गौरांग प्रभु भी कहा जाता है? नाम चैतन्य महाप्रभु। अलासियों का मूल मंत्र, यहाँ देखिए अलासियों का मूल मंत्र क्या था कि अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, तो हम कहा करे काम वाली बात है। तो यह मूलक दास ने कहा था। महात्मा गांधी के प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे के रचयिता तो ये नरसिंह मेहता थे। नरसिंह मेहता क्या थे? तो ये गुजरात के प्रसिद्ध संत थे। मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला किस संप्रदाय का अनुयायी था? तो यह शिव नारायण संप्रदाय का अनुयायी था। असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? तो इनका नाम है शंकर देव। तो आशा करते हैं कि यह भक्ति आंदोलन से संबंधित फैक्ट से पचास अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।